Hey everyone, welcome to my channel. आज हम फिर से एक नई रेसिपी लेकर हाजिर हैं। आज हम बनाएंगे मेथी मटर मलाई से एक चटपटा कुरकुरा नाश्ता जो सबको बहुत ही पसंद आने वाला है। इसके लिए हमने ली है एक बंच मेथी, अच्छे से धुल ली है। उसके बाद थोड़ा सा हरा धनिया और 250 ग्राम मटर को छील कर ले लिया है। अब हम इस मटर को ग्राइंड कर लेंगे एक मिक्सर जार में। ये देखिए, ये हल्की दरदरी हो गई है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक हरी मिर्च और एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा। मेथी को हमने अच्छे से वॉश करके हल्का सा सुखाने के बाद में काट लिया है। उसमें हम डालेंगे आटा, थोड़ी सी हींग, जीरा, अजवाइन का पाउडर। उसके बाद में उसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। उसके बाद में लाल मिर्च। उसके बाद में हम डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन। उसके बाद में हम डालेंगे धनिया पाउडर। अब एक स्पून की हेल्प से हम इसको करेंगे मिक्स। ये देखिए इस तरह से। अब जो हमने ये बैटर ग्राइंड किया है मटर अदरक वाला, उसको इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए, इसको हल्का सा मिक्स करेंगे स्पून के साथ। इसमें काफ़ी सारा बैटर चिपका हुआ रह गया है क्योंकि हमने इसमें बहुत पानी नहीं यूज़ किया था। तो हम मिक्सर के जार में ही आटा बनाने के लिए पानी ले लेंगे ताकि इसका जो बैटर है वो इसमें आ जाए। ये देखिए, एक कप के बराबर हम पानी इसमें यूज़ करेंगे। एक सॉफ्ट डो बनाकर हमें तैयार करना है। जब भी आप मेथी का डो तैयार कर रहे हो तो ध्यान रखें, मेथी में अपना खुद का पानी होता है तो ये बहुत कम पानी इसमें अब्जॉर्ब हो पाता है। ये देखिए, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसको गूँथ लेंगे। इस तरह से हमें बना लेना है इसका एकदम सॉफ्ट डो। अब हम इसको बेलेंगे। इस तरह से हमें एक बड़ी सी लोई बना लेनी है। थोड़ा सा भारी बनाएंगे हम इसको, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं बनाएंगे। ये देखिए, इस तरह से आटे में डिप करते हुए अच्छे से इसको बेल लेंगे। ये देखिए, इस तरह से इसको थोड़ा बड़ा कर लेंगे और इसकी जो किनारे हैं उनको हम हाथ की हथेली की हेल्प से पतला कर ले रहे हैं इस तरह से। अब इसको हम अच्छे से चकले पे बेल देंगे। आप एक बार इस नाश्ते को बनाएंगे, ये सबको बहुत पसंद आने वाला है। ये देखिए, आप इसको तवे पर डालें, जब ये दोनों तरफ से सिक जाएगा इस पर लगाएंगे बटर। ये देखिए, इस तरह से दोनों तरफ से बटर से अच्छे से ग्रीस कर देना है और जब ये गोल्डन हो जाएगा, इसको दो मिनट लगते हैं तवे पर बनाने के लिए। ये गोल्डन हो चुका है दोनों तरफ से अच्छे से। अब इसको निकाल लेंगे एक सर्विंग प्लेट में। इस तरह से इस नाश्ते को बनाएं और मलाई के साथ इसे इंजॉय कीजिए। मेथी के पराठे मलाई से बहुत अच्छे लगते हैं और ये मटर का जो इसमें फ्लेवर है ये हेल्दी भी हैं और खाने में बहुत टेस्टी भी हैं। आप एक बार बनाकर ज़रूर देखना। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you for watching.